Shiba Inu का यहाँ पर परफॉर्मेंस देखेंगे तो चार जीरो के साथ चौदह से चौदह उनचालीस के लेवल पर पहुँच गई है। कल मार्केट तीन परसेंट यहाँ पर इंक्रीज़ हुआ है, मतलब लास्ट चौबीस घंटे में वॉल्यूम यहाँ पर चौबीस परसेंट इंक्रीज़ हुआ है। मार्केट अप एंड डाउन के सिचुएशन में चौदह के लेवल पर पहुंच गया है, जो कि एक अच्छी सफलता इसकी कही जा सकती है। उधर अगर हम बिटकॉइन को देखें तो बिटकॉइन तिरसठ हज़ार डॉलर के करीब जैसे ही पहुंचा तो Shiba Inu ने भी यहां पर जंप मारा। बिटकॉइन तिरसठ चौंसठ हज़ार डॉलर के लेवल पर है और यहाँ पर एक अच्छी खासी ट्रेंड यहाँ पर जो है मार्केट पिछले सात दिन के अंदर अंदर दिखा रहा है, जो एक रेगुलर बेस पर अपडेट की ओर जा रहा है मार्केट। अब यहाँ से कयास लगाए जा रहे हैं कि जो बुल रन की शुरुआत है वो लगभग यहाँ से शुरुआत हम कह सकते हैं कि हो जाएगी। एक तरीके से बॉटम जाने के बाद यहाँ से मार्केट उठा है। इन सभी के बीच मैं एक चीज़ आपको नोटिस करवाना चाहता हूं कि यहां पर अगर आप देखो तो एक चीज़ तो यहां पर क्लियर हो रही है कि जैसे ही बिटकॉइन अच्छा परफॉर्मेंस करेगा ऑटोमेटिक Shiba Inu के अच्छे दिन यहां पर आ जाएंगे। जो लोग Shiba Inu को कमतर आंकते हैं उन लोगों के मुंह पर एक तमाचा है कि देखो Shiba Inu में भी एक ग्रोथ यहाँ पर मिल गई है। सात दिन की ग्रोथ में छः से सात परसेंट मार्केट जंप हुआ है और सात दिन के ग्राफ में अगर हम Shiba Inu को देखें तो नौ परसेंट, बिटकॉइन को देखें तो नौ परसेंट बढ़ा है। तो मतलब Shiba Inu कहीं ना कहीं उसके पीछे ही चल रहा है। अभी एक सेंटिमेंट भावना ये है कि यार मार्केट बिटकॉइन का टूटेगा वापस और हर बार टूटा है, इसलिए Shiba Inu जैसे अल्ट कॉइन में वैसी ग्रोथ नहीं आई जितनी बिटकॉइन में आई या फिर उससे ज़्यादा नहीं आई, क्योंकि मार्केट अभी एक गहरे सिचुएशन में है कि पता नहीं आगे क्या होगा बिटकॉइन में, इसीलिए लोग इन्वेस्ट करने से घबरा रहे हैं या फिर आगे बढ़ने से घबरा रहे हैं। थोड़ा सा वेट करना चाह रहे हैं वो कि बिटकॉइन थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस और करे, ये जो एक दो बैरियर है इन बैरियरों को तोड़ दे जिससे कि हमें एक अनुमान लगे। अब अगर आप देखोगे तो आज का जो लेवल है एक ट्रेंड लाइन को बराबर फॉलो कर रहा है और जिसकी मैंने एक्सपेक्ट की थी सेवेंटी से सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर के करीब आने के बाद एक यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनेगी। इसको तोड़ना मतलब एक तरीके से एक बहुत बड़ा मनोवैज्ञानिक तौर पर बुल रन की शुरुआत यहाँ पर हम कह सकते हैं। और फिर एक बैरियर आएगा ये वाला रेजिस्टेंस जो कि सत्तर और तिहत्तर हज़ार डॉलर के बीच का रहेगा। उसके बाद जाके Shiba Inu जैसे कॉइन में ज़्यादा लोग रुचि लेंगे क्योंकि बिटकॉइन फिर सभी रेजिस्टेंस तोड़कर ऊपर निकल चुका होगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि बिटकॉइन अब नीचे नहीं आएगा। ये एक सेंटिमेंट वहाँ पर जो है इंडिकेशन दिखेगा। इन सब के बीच मैंने यहाँ पर आपको इसलिए इस वीडियो में बुलाया है जहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि कैसे Shiba सबसे बड़ी Crypto बनकर उभर सकती है और ये अपडेट आपको रोमांच से भर देगा। आज इसी के ऊपर बात करेंगे क्योंकि ये जो थ्योरी मैंने शुरुआत में दिखाई है इसी का हिस्सा है। एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना ऐसी ही अपडेट पाने के लिए। देखिए यहाँ पर अगर बिटकॉइन जब इतना तेज़ी से बढ़ा है, हमने यहाँ पर सात दिन का ग्राफ देखा है, नौ परसेंट दस परसेंट के आसपास बिटकॉइन हुआ है।
Shiba Inu को देखें तो लगभग Shiba Inu यहाँ पर छः सात परसेंट इंक्रीज हुआ है। अब अगर हम अल्ट कॉइन की तरफ मूव करते हैं तो पूरे Crypto मार्केट में तीन परसेंट ही इंक्रीज हुआ है। अगर हर Crypto करेंसी का सात दिन में देखें तो bitcoin सात, ethereum आठ परसेंट, बी एन बी छः परसेंट, सोलाना नौ परसेंट, एक्स आर पी तीन परसेंट, dogecoin तीन परसेंट, टोन, ट्रोन और ट्रोन का देख लो, टोन कॉइन का देख लो, और एवेंचर अट्ठारह, Shiba Inu छः, कॉइन चेन लिंक सात आठ परसेंट, पोल्का डॉट तीन। ये सब चीज़ें आपको क्या बताती है? ये सब चीज़ें बताती है कि लगभग लगभग कुछ इक्का दुक्का कॉइन जो नए हैं या ट्रेंड हम करते नहीं करते उनको, उनको छोड़ दें तो Shiba Inu ने बराबर तरीके से रिटर्न दिया है जब बिटकॉइन पंप हुआ है। अब अगर मैं यहाँ पर आपको अल्ट कॉइन की तुलना में मीम टोकन से परफॉर्मेंस की तुलना करके दिखाता हूँ यहाँ पर, उससे भी आप अंदाज़ा लगा लेना, मतलब बिटकॉइन जब इस टाइप से बढ़ेगा तो मतलब अल्ट कॉइन में लगभग लगभग सिमिलर ग्रोथ आएगी और जो Shiba Inu है वो भी उसके समकक्ष बराबर बढ़ रहा है। अब अगर हम मीम टोकन की बात करें तो मीम टोकन में आप देख लो सात दिन में तीन परसेंट dogecoin, पेपे आठ परसेंट, डॉग बीस परसेंट, फ्लोकी दस परसेंट, बोंक आठ परसेंट, ठीक है। पॉपकेट यहाँ पर अड़तीस परसेंट है। कुछ अपवाद यहाँ पर मिल जाएंगे क्योंकि नया कॉइन है, ज़्यादा रुचि ले रहे हैं लोग, रिटर्न इन्वेस्टमेंट ज़्यादा इसमें कर रहे हैं। और बाकी सभी कॉइन में आप देख लो ये ग्रोथ है, यानी कि लगभग Shiba Inu इतना भी पीछे नहीं है जितना है होना चाहिए, ठीक है, यानी कि लगभग लगभग सिमिलर तरीके से आगे बढ़ रहा है। ये संकेत बताता है कि यहाँ पर Shiba Inu को कमतर आंकने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही बिटकॉइन में बुल रन यहाँ पर शुरू होगा, क्योंकि हाल्विंग को छः महीने हो जाएंगे अक्टूबर में, और अक्टूबर के बाद जैसे ही बुल रन शुरू होगा बिटकॉइन एक लाख डॉलर पहुँचेगा, पिचासी हज़ार डॉलर पहुँचेगा। उसके बाद आप देखें तो सवा लाख डॉलर, डेढ़ लाख डॉलर, दो लाख डॉलर, ढाई लाख डॉलर तक भी पहुँचेगा। उस लिहाज से Shiba Inu में ग्रोथ पोटेंशियल मिलने वाली है आपको। अभी यहाँ पर आपको एक चीज़ और लग रही होगी कि यार Shiba Inu की तुलना में सर कुछ कॉइन यहाँ पर बढ़ गए हैं, जैसे अल्ट कॉइन में भी अगर हम देखें तो कुछ अल्ट कॉइन Shiba से अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, मीम कॉइन में देखें तो कुछ मीम कॉइन Shiba से अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो क्या इसमें हम चले जाएं? तो मैं कहूँगा बिल्कुल नहीं। देखिए, रिटर्न वर्तमान में देना और शॉर्ट टर्म में देना अलग चीज़ होती है लॉन्ग टर्म में देने की तुलना में। यहाँ पर भले ही अभी Shiba Inu मीम टोकन में पेपे, डॉग, फ्लोकी जैसे कॉइन से थोड़ा आगे है, लेकिन आप ये समझिए, और अगर अल्ट कॉइन में देखें तो आगे है, लेकिन ये समझिए कि Shiba Inu के पास एक भारी भरकम इकोसिस्टम आ चुका है जो लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छे कॉइन की खासियत होती है।
एक मजबूत कोर टीम है इनके पास जो मजबूत तरीके से Shiba Inu के साथ खड़ी हुई है और Shiba Inu के बड़े-बड़े अपडेट्स जो कि मार्केट में लॉन्ग टर्म के लिए जब कोई इन्वेस्ट करता है तो उसको ये दिखता है कि किस कॉइन में इन्वेस्ट करे जिसका लॉन्ग टर्म में विज़न क्लियर है और लॉन्ग टर्म में ये कॉइन रिटर्न बेहतर रिटर्न के लिए जाना जाएगा, उसमें Shiba Inu का नाम यहाँ पर आ जाता है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि Shiba Inu सबसे बड़ी Crypto बनकर उभरेगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में नहीं, लॉन्ग टर्म में। लॉन्ग टर्म में अगर आप Shiba Inu होल्ड करते हैं तो ये सबसे बड़ी Crypto बनकर उभर सकता है। यहाँ पर मीम कॉइन में अभी जो भी कॉइन Shiba Inu से आगे है उनका कोई रोड मैप नहीं है, उनका कोई डेवलपमेंट प्लान नहीं है, ना ही कोई बड़े अपडेट्स हैं, ना ही कोई टीम सक्रिय है। शॉर्ट टर्म में लोग इन्वेस्ट इसलिए कर रहे हैं कि बेहतर रिटर्न पिछली बार दिया है तो दे देगा, एक लालच के चक्कर में और एक फोमो के चक्कर में। फोमो क्रिप्टो मार्केट का सबसे बुरा शब्द कहलाता है और लालच सबसे बुरा शब्द कहलाता है। ये दोनों ही शब्द कहीं ना कहीं बर्बाद करते हैं इन्वेस्टरों को। बिना फंडामेंटल एनालाइज करे, बिना टेक्निकल एनालाइज करे, अगर आप किसी Crypto करेंसी में भले इस भरोसे से इन्वेस्ट करते हैं कि ये कॉइन बेहतर पिछली बार बढ़ा है तो अभी भी बढ़ेगा, बिना टेक्निकल एनालाइज करे, फंडामेंटल उसका वो देखे, आप गलत हो। पेपे के साथ कुछ यही हो रहा है, डॉग के साथ कुछ यही हो रहा है। मैं इनकी बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन रियलिटी बता रहा हूँ। मेरा काम है सच्चाई से रूबरू करवाना। Shiba Inu के साथ अगर आप सोच रहे हो कि फोमो यहाँ पर भी तो क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर भी तो लालच हो रहा है, तो आप गलत हो। Shiba Inu के पास एक कोर टीम है, बड़ा इकोसिस्टम है, कई कॉइन का बड़े-बड़े अपडेट्स इसने लॉन्च करे हैं और अगले 5 साल की 10 साल की प्लानिंग यहाँ पर करके बैठा है कोर टीम। आप समझ सकते हैं कि जिसका डेवलपमेंट टीम अगले 5 साल 10 साल की प्लानिंग करके बैठा है तो उसकी कितने बड़ा विज़न है। और इस विज़न के साथ इन्वेस्टर देखिए बेवकूफ़ नहीं है, सब लोग समझते हैं, सब लोग उसके साथ देंगे लॉन्ग टर्म में। मतलब Shiba Inu में एक डेटे से अभी मालूम पड़ा था कि लॉन्ग टर्म में होल्ड ज़्यादा कर रहे लोग Shiba Inu को शॉर्ट टर्म की बजाय, और पेपे जैसे कॉइन में शॉर्ट टर्म रिटर्न निकालने के लिए ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो अगर आपको बेहतर रिटर्न निकालना है, लंबे टाइम तक निकालना है, तो आपके लिए Shiba Inu सबसे बढ़िया Crypto करेंसी हो सकती है और ये सबसे बड़ी Crypto बनकर उभरेगी। यहाँ पर अगर हम अल्ट कॉइन से तुलना करें तो इक्का दुक्का को छोड़ दे, जिसके बारे में शायद कभी कोई रिसर्च भी नहीं कर पाएगा, उनकी तुलना में Shiba Inu बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पर करेगा, क्योंकि आप बीएनबी से ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते, सोलाना से नहीं कर सकते, XRP, Dogecoin, Toncoin, Tron, Cardano, Aventure, कोई सा भी नाम ले लो, बिटकॉइन कैश वगैरह। क्या ये Shiba Inu से ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा कर सकते हैं? शायद नहीं, क्योंकि Shiba Inu मीम कॉइन है और मीम कॉइन में ज़्यादा इन्वेस्ट आता है और रिटर्न भी ज़्यादा आता है, हम ये जानते हैं। तो यही रीज़न है कि Shiba Inu एक बड़ी Crypto करेंसी बनकर उभर रहा है। अगर आप सही से आगे बढ़ना चाहते हैं तो Shiba Inu को अवॉइड करे बगैर आप नहीं बढ़ना चाहिए आपको।
ये एक लॉन्ग टर्म में जब पाँच साल हो जाएंगे, दो साल हो जाएंगे, ठीक है। और लॉन्ग टर्म से मेरा मतलब ये नहीं है कि मैं आपको पाँच साल दस साल रुका रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि पच्चीस तक जो बुल रन ख़त्म होगा तब तक की बात कर रहा हूँ कि पेपे जैसे कॉइन तब तक शायद एग्जिस्ट ही ना कर पाए, लेकिन Shiba Inu तब भी एग्जिस्ट करेगा, तब भी मार्केट में बना रहेगा, दमदारी से खड़ा रहेगा, क्योंकि ये short term selling short term buying वाले कॉइन होते हैं जो शॉर्ट टर्म रैली देते हैं, शॉर्ट टर्म आपको लॉस दे देते हैं। तो इस, इस उससे सावधान रहिए। ये वीडियो आप लोगों के लिए इसीलिए बनाया था। चैनल सब्सक्राइब कर लेना ऐसी अपडेट पाने के लिए।